तो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Vijayeshwar success Mantra digital learning platform पर। तो हम चर्चा कर रहे थे प्रमुख पर्यायवाची शब्दों की और आज हम डिस्कस करने वाले हैं पंचतत्व और कुछ एक प्राकृतिक शक्तियाँ और उनके पर्यायवाची शब्दों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पृथ्वी के लिए हम प्रयोग कर सकते हैं ये प्रमुख पर्यायवाची शब्द और इसमें शामिल है भू, धरणी, वसुंधरा, अचला, धरा, जमीन, रत्नगर्भा, मही, वसुधा, धरित्री, क्षिति, उर्वी, भूमि, धरती। एक बार फिर से दोहराएँ। भू, धरणी, वसुंधरा, अचला, धरा, जमीन, रत्नगर्भा, मही, वसुधा, धरित्री, क्षिति, उर्वी, भूमि और धरती। जबकि पंचतत्वों में से अगला प्रमुख तत्व है आग, यानी कि अग्नि, और इसके लिए हम प्रयोग कर सकते हैं अग्नि, अनल, पावक, दहन, ज्वलन, धूमकेतु, कृषाणु, हुताशन, वैश्वानर, शुचि और ज्वाला। तो एक बार फिर से दोहराते हैं अग्नि के लिए प्रयोग होने वाले पर्यायवाची शब्दों को, और इसमें शामिल है आग, अनल, पावक, दहन, ज्वलन, धूमकेतु, कृषाणु, हुताशन, वैश्वानर, शुचि और ज्वाला। तीसरा महत्वपूर्ण तत्व है जल अर्थात नीर, और इसके लिए हम प्रयोग कर सकते हैं वारी, नीर, तोय, अंबु, उदक, पानी, सलिल, पय और मेघ पुष्प। एक बार फिर से दोहराएँ, वारी, नीर, तोय, अंबु, उदक, पानी, सलिल, पय और मेघ पुष्प। ये सभी जल अर्थात पानी के प्रमुख पर्यायवाची शब्द हैं। पंच तत्वों में से चौथा महत्वपूर्ण तत्व है आकाश, और आकाश के लिए हम प्रयोग कर सकते हैं अंबर, अंतरिक्ष, अधर, अभ्र, अर्श, आकाश, अर्धलोक, गगन, गगनमंडल, छायापथ, तारापथ, दिव, धू, धो, धुलोक, नभ, नभमंडल, नाक, फलक, व्योम और शून्य। तो एक बार फिर से दोहराइए आकाश के लिए प्रयोग होने वाले पर्यायवाची शब्दों को।
अंबर, अंतरिक्ष, अधर, अभ्र, अर्श, आकाश, अर्धलोक, गगन, गगनमंडल, छायापथ, तारापथ, दिव, धू, धो, धुलोक, नभ, नभमंडल, नाक, फलक, व्योम और शून्य। अब पंच तत्वों में से पांचवा प्रमुख तत्व है वायु, और वायु के लिए हम प्रयोग कर सकते हैं समीर, वात, मारुत, अनिल, प्रभंजन, प्रवात, समीरण, मातरिश्वा, बयार, पवन और वायु। एक बार फिर से दोहराएँ, समीर, वात, मारुत, अनिल, प्रभंजन, प्रवात, समीरण, बयार, पवन, वायु और मातरिश्वा। अब बात करेंगे कुछ एक और नेचुरल फोर्सेस की, और इसमें सबसे पहले हम देखेंगे बिजली के लिए प्रयोग होने वाले पर्यायवाची शब्दों को। तो बिजली के लिए हम यूज़ कर सकते हैं चंचला, सौदामिनी, बिजली, घनप्रिया, इंद्रवज्र, चपला, दामिनी और तड़ित। एक बार फिर से दोहराइए, चंचला, सौदामिनी, बिजली, घनप्रिया, इंद्रवज्र, चपला, दामिनी और तड़ित। जबकि बादल के लिए हम प्रयोग कर सकते हैं मेघ, घन, जलधर, जलद, वारिद, नीरद, पयोद, पयोधर, अंबुद, धराधर, वारिवाह और वारिधर। एक बार फिर से रिपीट करिए, मेघ, घन, जलधर, जलद, वारिद, नीरद, पयोद, पयोधर, अंबुद, धराधर, वारिवाह और बारिधर। ये सभी बादल के पर्यायवाची शब्द हैं। अब देखते हैं समुद्र के लिए प्रयोग होने वाले पर्यायवाची शब्दों को, और इसमें सबसे पहले हम यूज कर सकते हैं सागर, पयोधि, उदधि, पाराबार, नदीश, जलधि, वारिध, निर्निधि, अर्णव, जलधाम, अकुपाद और सिंधु। एक बार फिर से दोहराते हैं, सागर, पयोधि, उदधि, पाराबार, नदीश, जलधि, वारिधि, निर्निधि, अर्णव, जलधाम, अकुपाद और सिंधु। जबकि नदी के लिए हम प्रयोग कर सकते हैं सरिता, तटिनी, वाहिनी, तरंगिणी, निर्झरिणी, शैलजा, जलमाला, नद, शैवालिनी और प्रवाहिनी। एक बार फिर से रिपीट करते हैं नदी के लिए प्रयोग होने वाले पर्यायवाची शब्दों को, सरिता, तटिनी, वाहिनी, तरंगिणी, निर्झरिणी, शैलजा, जलमाला, नद, शैवालिनी और प्रवाहिनी।
जंगल के लिए प्रयोग होने वाले समानार्थक शब्दों में शामिल है विपिन, कानन, वन, अरण्य, गहन, कांतार, वीहड़ और बिटप। एक बार फिर से दोहराइए। विपिन, कानन, वन, अरण्य, गहन, कांतार, बीहड़, बिटप और गिर, ये सभी पर्यायवाची शब्द हैं वन अर्थात जंगल के लिए। वृक्ष अर्थात पेड़ के लिए हम प्रयोग कर सकते हैं पेड़, पादप, बिटप, तरु, गाछ और द्रुम। एक बार फिर से रिपीट करते हैं वृक्ष के लिए प्रयोग होने वाली पर्यायवाची शब्दों को, तो इसमें शामिल है पेड़, पादप, बिटप, तरु, गाछ और और द्रुम। चंद्रमा के लिए हम प्रयोग कर सकते हैं चंद्र, शशि, हिमकर, राकेश, रजनीश, हिमांशु, चाँद, मयंक, विधु, सुधाकर, कालनिधि, निशापति और शशांक। फिर से रिपीट करते हैं चंद्र के लिए प्रयोग होने वाले समानार्थक शब्दों को, और इसमें शामिल है चंद्र, शशि, हिमकर, राकेश, रजनीश, हिमांशु, चाँद, मयंक, विधु, सुधाकर, कलानिधि, निशापति और शशांक।
कोचिंग के श्रेष्ठ अनुभव के लिए आज ही ज्वाइन करें विजेश्वर SCECCESS MANTRA ACADEMY Solan.